जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग कृषि वनस्पति विज्ञान क्लास 11th का जो है पेपर देखने वाले हैं। दोस्तों ये वीडियो जो है उन सभी बच्चों के लिए इम्पोर्टेंट है जो 2023 में जो है बोर्ड पेपर देने वाले हैं 11th agriculture का। तो दोस्तों जो है ये क्वेश्चन जो है आपके 2023 के पेपर में आ सकते हैं, तो ये वीडियो जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों जो है इसमें 11th botany का जो है पेपर हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। ये दोस्तों जो है प्रश्न पत्र है 2021-22 का। तो यहाँ पे 2023 वाले बच्चों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पे दोस्तों जो है सबसे पहले आपको बहुविकल्पीय प्रश्न मिलेंगे। तो पहला क्वेश्चन हमारा है गाजर रूपांतरण है, तो गाजर किसका रूपांतरण है? तो दोस्तों जो है गाजर वो जड़ का रूपांतरण है, ठीक है। गाजर किसका रूपांतरण है? तो गाजर जो है वो जड़ का रूपांतरण है। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा अधोभूमिक अंकुरण होता है, तो अधोभूमिक अंकुरण किसमें पाया जाता है? तो अधोभूमिक अंकुरण जो है वो चने में पाया जाता है, ठीक है। अधोभूमिक अंकुरण किसमें पाया जाता है? तो अधोभूमिक अंकुरण जो है चने में पाया जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे जो है अंतःभूमिक अंकुरण किसमें पाया जाता है? तो अंतःभूमिक अंकुरण जो है अरहर में पाया जाता है, ठीक है। अंतःभूमिक अंकुरण किसमें पाया जाता है? तो अंतःभूमिक अंकुरण जो है वो अरहर में पाया जाता है। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सेब में खाने वाला भाग है, तो सेब का जो है कौन सा भाग खाया जाता है? तो सेब का दोस्तों जो है थैलेमस खाया जाता है, ठीक है। सेब का खाने वाला भाग कौन सा है? तो सेब का खाने वाला भाग जो है थैलेमस है। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है आलू रूपांतरण है, तो आलू किसका रूपांतरण है? जड़ का, तना का, फूल का, पत्ती का। तो दोस्तों जो है आलू जो है एक रूपांतरित तना है, ठीक है। तो आलू किसका रूपांतरण है? तो आलू जो है तने का रूपांतरण है। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सरसों के पौधे का कुल है, तो सरसे सरसों के पौधे का कुल क्या होता है? तो सरसों का पौधा जो है वो क्रूसीफेरी कुल का पौधा है, ठीक है। अब यहाँ पे क्रूसीफेरी को हम लोग जो है ब्रेसिकेसी भी बोलते हैं, ठीक है। क्रूसीफेरी को क्या बोलते हैं? तो क्रूसीफेरी को जो हम लोग ब्रेसिकेसी भी बोलते हैं। तो ये दोस्तों जो है सरसों क्रूसीफेरी या ब्रेसिकेसी कुल का जो है पौधा है। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अब यहाँ पे आपको जो है एक नंबर के पाँच क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन हमारा सरल तथा संयुक्त पत्ती में जो है अंतर स्पष्ट करना है, ठीक है। सरल और संयुक्त पत्ती में क्या क्या अंतर होता है? तो देखिए जो सरल पत्ती होती है दोस्तों, इसमें जो है केवल एक जो है पर्ण फलक पाया जाता है। सरल पत्ती में केवल एक जो है पर्ण फलक पाया जाता है, ठीक है। सरल पत्ती में केवल एक पर्ण फलक पाया जाएगा। और दोस्तों जो है यहाँ पे संयुक्त पत्ती है, इसमें जो है देखिए संयुक्त पत्ती में जो है दोस्तों पर्ण फलक जो होता है ये कई कई छोटे छोटे जो है पर्णकों में बटा होता है, ठीक है। सरल पत्ती में केवल एक पर्ण फलक पाया जाता है, जबकि संयुक्त पत्ती में जो है पर्ण फलक जो है छोटे छोटे पर्णकों में जो है बटा रहता है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों जो है एक अंतर और हो गया कि जो है सरल पत्ती में जो है इसके आधार पर जो क्या पाए जाते हैं, अनुपर्ण पाए जाते हैं, ठीक है। सरल पत्ती के आधार पर जो है अनुपर्ण पाए जाते हैं, जबकि संयुक्त पत्ती के आधार पर जो है कोई अनुपर्ण नहीं होता है, ठीक है। सरल पत्ती के आधार पर जो है अनुपर्ण पाए जाते हैं और संयुक्त पत्ती के आधार पर जो है कोई भी अनुपर्ण नहीं पाए जाते हैं। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम किस प्रकार का फल है, ठीक है। तो आम किस प्रकार का फल है दोस्तों? तो आम जो है वो ड्रूप फल है, ठीक है। आम कैसा फल है? तो आम ड्रूप फल है। अब दोस्तों इसे जो है हिंदी में अस्थिल फल बोला जाता है। आम को क्या बोला जाता है? आम को जो है ड्रूप फल या अस्थिल फल बोला जाता है और इंग्लिश में दोस्तों स्टोन बोलते हैं, ठीक है। इंग्लिश में क्या बोलते हैं? स्टोन। और आम का खाए जाने वाला भाग कौन सा है? तो आम का जो है मीजोकार्प यानी कि जो है मध्य फल भित्ति खाया जाता है, ठीक है। आम का मीजोकार्प यानी कि जो है मध्य फल भित्ति जो खाया जाता है। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्यूबर और राइजोम में अंतर लिखना है। तो यहाँ पे दोस्तों ट्यूबर किसे कहते हैं? तो ट्यूबर मतलब क्या होता है? तो ट्यूबर मतलब होता है कंद, ठीक है। कंद जैसे दोस्तों जो है आलू का कंद हो गया, तो क्या करता है दोस्तों, वो भूमि के अंदर जाकर जो है इस तरह से जो है फूल जाता है, ठीक है। तो ये जो है ट्यूबर दोस्तों जो होता है वो भूमिगत होकर जो है फूल जाता है, इसलिए दोस्तों जो है इसे ट्यूबर या कंद कहते हैं। अब दोस्तों इसमें जो है आलू में जैसे, तो इसमें जो है कच्छस्थ कच्छस्थ कलिका पाई जाती है, ठीक है। तो दोस्तों जो है ट्यूबर का उदाहरण कौन सा हो गया? तो ट्यूबर का उदाहरण हो गया आलू, क्योंकि ये जो है भूमिगत होने के बाद जो है फूल जाता है। अब दोस्तों बात करें राइजोम की, तो राइजोम जो है भूमिगत तना होता है, ठीक है, जो क्षैतिज के जैसे समांतर वृद्धि करता है, ठीक है। और दोस्तों इसमें जो है पर्व तथा पर्व संधियाँ पाई जाती हैं। राइजोम में जो है पर्व तथा पर्व संधियाँ पाई जाती हैं, जबकि ट्यूबर में जो है कक्षस्थ कलिका पाई जाती है, ठीक है। तो ये आपका जो है डाउट क्लियर हो गया होगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक बीजपत्री एवं द्विबीजपत्री बीज में अंतर लिखिए। तो देखिए एक बीजपत्री एवं द्विबीजपत्री में अंतर क्या क्या होता है, तो उसको देख लेते हैं। तो देखिए एक बीजपत्री में दोस्तों क्या किसे कहते हैं, तो जिनका केवल बीज जो है एक भ्रूण में बटा होता है, जिनका बीज केवल एक भ्रूण में बटा होता है उसे दोस्तों जो हम लोग एक बीजपत्री कहते हैं। और द्विबीजपत्री में दोस्तों जो है इनका भ्रूण जो है बीज वो द्विबीजपत्र में बटा होता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन जो है हो गया अंतर। अब दोस्तों यहाँ पे जो है देखिए एक जो है मेन अंतर है कि एक बीजपत्री में जो है अपस्थानिक जड़ पाया जाता है, ठीक है। ये ध्यान रखिएगा कि जो एक बीजपत्री होता है उनमें जो है अपस्थानिक जड़ पाए जाते हैं, यानी कि जो पौधे के बाहर जो जड़ें निकलती हैं, जैसे आप लोगों ने मक्का देखा होगा, गन्ना देखा होगा, ठीक है, गेहूं देखा होगा, इनमें जो है पौधे के बाहर जो ज़मीन के ऊपर जो जड़ें निकल जाती हैं सपोर्ट के लिए, इसे अपस्थानिक जड़ कहते हैं। तो एक बीजपत्री में जो है अपस्थानिक जड़ पाया जाता है, जबकि जो द्विबीजपत्री होते हैं इनमें दोस्तों जो है मूसला जड़ पाया जाता है, ठीक है। इनमें केवल जो है मूसला जड़ पाया जाता है और ये दोस्तों जो है सीधे ज़मीन के अंदर चला जाता है, वही दोस्तों मूसला जड़ होता है। और जो जड़ें बाहर निकली रहती हैं उन्हें अपस्थानिक जड़ कहते हैं। तो एक बीजपत्री में जो है अपस्थानिक जड़ पाया जाता है, जैसे दोस्तों हमारा गेहूं हो गया, चावल हो गया, मक्का हो गया, ठीक है। ये दोस्तों जो है एक बीजपत्री है। और द्विबीजपत्री कौन कौन से हो गए, तो द्विबीजपत्री हमारा मटर हो गया, चना, ठीक है, मटर चना ये दोस्तों जो है द्विबीजपत्री हैं। और दोस्तों यहाँ पे जो है एक बीजपत्री में जो है तने शाखायुक्त नहीं होते हैं, ठीक है, शाखाहीन होते हैं। तो एक बीजपत्री के जो तने होते हैं उनमें जो है शाखाएँ नहीं पाई जाती हैं। जैसे आप दोस्तों जो है यहाँ पे गेहूँ का ले लीजिए तो गेहूँ में जो है तनों तनों में जो है शाखाएँ नहीं पाई जाती हैं, जबकि द्विबीजपत्री में जैसे हमारे मटर हो गया, चना हो गया, तो इनमें जो है तनों में जो है शाखाएँ पाई जाती हैं और आगे चलकर जो है वो और जो है शाखाओं में जो है विभाजित हो जाती हैं। तो एक बीजपत्री में जो है तने शाखाहीन होते हैं, जबकि द्विबीजपत्री में जो है तनों में जो है शाखाएँ पाई जाती हैं। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूल गोभी का वनस्पतिक नाम लिखिए। तो फूल गोभी का वनस्पतिक नाम क्या होता है? तो फूल गोभी का वनस्पतिक नाम होता है ब्रेसिका ओलेरेसिया, ब्रेसिका ओलेरेसिया और बोट्राइटिस, ठीक है। वैरायटी क्या है? तो वैरायटी जो है बोट्रिटिस है। ये दोस्तों जो है फूल गोभी का हमारा जो है वनस्पतिक नाम हो गया। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये दोस्तों जो है लघु उत्तरीय प्रश्न है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न है और ये दो दो नंबर के हैं। तो इन क्वेश्चन को जो है आप जो है बुक से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन है तने के लक्षण लिखिए और पत्ती के कार्य, ठीक है। तने के लक्षण और पत्ती के कार्य जो है आप याद कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ से एक नंबर या दो नंबर में क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका में जो है अंतर याद कर लीजिएगा, जड़ एवं तने में अंतर याद कर लीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे अस्सी एस राइबोसोम और सत्तर एस राइबोसोम में जो है अंतर याद करना है। यहाँ पे आप डीएनए और आरएनए में भी अंतर याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन भी जो है पिछली बार जो है पूछा जा चुका था, तो डीएनए और आरएनए में अंतर याद कर लीजिएगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जीवाणु कोशिका का सचित्र वर्णन कीजिए। तो ये दोस्तों जो है आप अपने बुक से देख लीजिएगा जीवाणु कोशिका का सचित्र वर्णन। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है माइटोकॉन्ड्रिया की संरचना का सचित्र वर्णन कीजिए। यानी जो है माइटोकॉन्ड्रिया है उसका जो है संरचना दोस्तों आपको चित्र के साथ जो है वर्णन करना है। तो माइटोकॉन्ड्रिया का जो चित्र है आप उसको बनाकर प्रैक्टिस कर लीजिएगा, क्योंकि आपको जो है 11th में भी काम आएगा और ट्वेल्थ में भी जो है जूलॉजी में माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में जो है पूछा जाता है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये 11th में भी और ट्वेल्थ दोनों में भी जो है आपके काम आएगा। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है सरस फल के विभिन्न प्रकारों का वर्णन कीजिए। यानी कि जो हमारा बेरी बेरी फल है उसके विभिन्न प्रकार जो हैं उनका आपको वर्णन करना है। तो ये क्वेश्चन आप पढ़ लीजिएगा। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है क्रूसीफेरी कुल के विशिष्ट लक्षणों का वर्णन कीजिए, पुष्प आरेख बनाइए एवं पुष्प सूत्र लिखिए एवं कुल के पांच पौधों के वनस्पतिक नाम लिखिए, ठीक है। तो क्रूसीफेरी में जितने भी पौधे आते हैं, जैसे हमारा सरसों हो गया, ठीक है, इन सभी का जो है आपको पुष्प आरेख बनाना है, पुष्प सूत्र लिखना है और कुल के जो है पांच पौधे या वनस्पतिक नाम आपको लिखना है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों इस बार जो है क्रूसीफेरी पूछा तो ग्रेमिनी भी पूछा जा सकता है, तो आप ग्रेमिनी कुल का भी जो है सेम याद कर लीजिएगा और दोनों का याद कर लीजिएगा, दोनों में से एक जो है आपको ज़रूर मिल जाएगा। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है सूत्री विभाजन की विभिन्न अवस्थाओं का सचित्र वर्णन कीजिए।
तो यहाँ पर सूत्री विभाजन की जितनी भी अवस्थाएं हैं सभी का आपको जो है वर्णन याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, द्विबीजपत्री तने की आंतरिक संरचना का सचित्र वर्णन कीजिए। तो द्विबीजपत्री तने की जी जो है आंतरिक संरचना का आपको जो है सचित्र वर्णन करना है। यहाँ पर एक बीजपत्री का भी याद कर लीजिएगा, क्योंकि दोनों में से जो है कोई एक भी पूछा जा सकता है। तो द्विबीजपत्री और एक बीजपत्री जो है तने की आंतरिक संरचना और जड़ का जो है आंतरिक संरचना, ये दोस्तों याद कर लीजिएगा। द्विबीजपत्री जड़ और एक बीजपत्री जड़ का जो है आंतरिक संरचना आप याद कर लीजिएगा और तने की भी आंतरिक संरचना याद कर लीजिएगा। अब दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालवेसी कुल के विभिन्न जो है विशिष्ट लक्षणों का वर्णन करते हुए पुष्प आरेख बनाइए एवं पुष्प सूत्र लिखिए। तो क्रूसीफेरी और ग्रेमिनी और मालवेसी, ठीक है, ये तीन चार कुल हैं जो बार बार पूछे जाते हैं। तो इनमें से एक क्वेश्चन जो है आपको जरूर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसको जो है याद कर लीजिएगा। अब दूसरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाष्पोत्सर्जन की परिभाषा दीजिए, इसके विभिन्न प्रकार लिखिए तथा क्रियाविधि का वर्णन कीजिए, ठीक है। तो वाष्पोत्सर्जन की परिभाषा क्या है और दोस्तों कितने प्रकार का जो है वाष्पोत्सर्जन होता है और जो है इसकी क्रियाविधि है वो भी आपको जो है लिखना है। अब दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो ये दो दो नंबर के तीन क्वेश्चन दिए रहते हैं। प्रकंद पे जो है आपको संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, गुणसूत्र और हरित लवक, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जो है बस इतना क्वेश्चन जो है पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों जो है आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।